C.I.E.T.N.C.E.R.T. द्वारप्रस्तुत है पाठ्थे चर्या पर आधारित श्रिंखला ध्वानी शाला तो आईए अब चलते हैं कक्षा 6 की ध्वानी शाला में आज हम लोग कक्षा 6 के पार्ट बच्पन पर बात्चित करेंगे साथियों इसके सहारे शायद हम अपने बच्पन पर भी बात करें आपने बहुत से लोगों के बच्पन के बारे में सुना होगा, पढ़ा होगा अब्दुरकालाम के बच्पन के बारे में, गांधी जी के बच्पन के बारे में, विवेका नंजी के बच्पन के बारे में, सुभाशन बोस के बच्पन के बारे में बहुत सी बचपन की कहानियां पढ़ी होंगी और देखिए कि कृष्णा सोब्ती जिसके बचपन के बारे में आज हम चर्चा करने जा रहे हैं एक बड़ी लेखिका है कृष्णा सोब्ती तो आज इसकी चर्चा कर रहे हैं कि क्या आज इस बच्चपन के बारे में वो बात कर रही हैं, उनसे इसमें क्या फर्क है, थोड़ा देखने की कोशिश करिएगा सातियों आज मेरे साथ तनीशा बैठी हुई है, तो तनीशा से मैं जानना चाहूँगी कि तनीशा तुम बताओ, कि दो-तीन साल पहले तुम अगर खान पान तुम्हारा क्या बदला है, क्या आज और पहले में, क्या पहनावा वढ़ावा बदला है, क्या तुम्हारी पसंद इन तीनों चीजों के बारे में थोड़ी सी बताओ, दनीशा. बच्पन में. तुम्हें अच्छा लगता है ये बदलाओ? हां जी. अच्छा लगता है? हां जी. चलो आज अब चर्चा करते हैं थोड़ी सी कृष्णा सूपती के बच्पन के बारे में. साथियों कृष्णा सूपती का एक कारिकरम है, जो आप सभी सुन लीजिएगा थो बच्पन के बारे में कह रही है, उससे कहां तक आज भी उनके स्मृतियों में वह समाया हुआ है, कहां तक वह दिखाई पढ़ रहा है. चलिए शुरू करते हैं. सबसे पहले हम शुरू करते हैं कि इस पूरे पाठ में किन-किन बातों पर लेखिकाने जोर दिया है. आपको तुम्हें अपने बच्पन के ओर ले जाओंगी, मैं तुमसे कुछ इतनी बड़ी हूँ कि तुम्हारी दादी भी हो सकती हूँ. तुम्हारी नानी भी, बड़ी बुआ भी, बड़ी मौसी भी. परिवार में मुझे सभी लोग जी-जी कहकर बुलाते हैं. अच्छा, यहां उनमें कुछ खास बात है, तभी तो उनमें जी-जी भी दिखाई पड़ती हैं, उनमें बुआ भी दिखाई पड़ती हैं, उनमें दादी भी, उनमें नानी भी, कुछ भी हो सकती हैं, मौसी भी. और दोस्तों के साथ, दोस्त, आपकी दोस्त भी हो सकती हैं. तो एक ऐसे ब गई है कि आज जो मैं कपड़े पहन रही हूँ, आज जैसा मैं महसूस कर रही हूँ, लगता है जैसे थोड़ी बुड़ी हो रही है, थोड़ी उम्र जादा हो गई है, एसास होता है न थोड़ाजा, फिर अचानक याद आता है कि ऐसा भी नहीं है, उन्हें इस मृतियों में याद आता है कि एक समय था जब वो फ्रॉक पहना करती थी, जब वो लेहंगे पहना करती थी, जब वो घागरा पहना करती थी, स्कर्ट पहना करती थी, और उनको जैसे ही हम बच्पन के बारे में याद करते हैं न, हम थोड़े और नए हो जाते हैं, थोड़े और अपने आ बना किया जाता है। ऐसा नहीं हो करना चाहिए, हमारे बादा पिता से भी मैं आगरा करूंगे, कि ऐसा नहीं करना चाहिए, खेलने दीजिए बच्चों को बाकाइदा, और ये बचपन फिर लॉट के नहीं आता है। बचपन तो एक बार गया तो गया, सिर्फ स्मिर्थियों जिसको हम लोग कहें कि लेखिका ने अपने पहनावे उड़हवे का दिर्ग्र किया है। अब इस पहनावे उड़हवे को पढ़ करके, सुन करके आपको लगता होगा कि ऐसा लगता है कि आज तो ये सारे ड्रस उकेजनली पहनते हैं। लोग किसी-किसी खाज उत्सो पर पहनते हैं, किसी की शादी में, अब वो समय चला गया, जब सहज जंग से इसको हम पहनते रहे हों। यानि पहनावे उड़ावे में जो इतना बदलाव आया है, उसकी तरफ ध्यान दिलाती है लेखी का। तो ऐसा पहनावे उड़ावे में जो बदलाव आया है, उसकी और हमारा ध्यान ले जाती है। और सच पूछिए तो बच्चों, आप लोगों को तो एक परियोजना भी असक करना ही चाहिए, कि आखिर किन दर्शकों में कौन से कपड़े ज़्यादा मशुहूर रहे हैं, और बच्चे का क्या कपड़े पहनते रहे हैं, किस राज़े के बच्चे क्या कपड़े पहनते किस देश के बच्चे भी आगे जाया सकता है, पहले राज़े तक करिए बात, तो आप पहनावे उड़ावे पर एक बाकाइदा एक परियोजना कारे कर सकते हैं, और अपने इस परियोजना कारे में अपनी फाइल में, जो आप फाइल बनाएं, उस फाइल में बाकाइदा अपने से कटिंग करके कुछ कपड़ों को वहां लगा भी सकते हैं, चिपका भी सकते हैं, तो आपको कपड़ों की जानकारी हो पाएगी, और एक और बात कहोंगे तनिशा, जब कपड़ों के बारे में करना ना, कपड़ों लगाना अपने फाइल में, तो ये भी ध्यान रखना कि जो कपड़े होते हैं, उनी कपड़े होते हैं, सूती कपड़े होते हैं, बहुत सारे कपड़े, तरह तरह के कपड़े होते हैं तो वो कौन से कपड़े किस मौसम में प पहने जाते हैं, कौन से छेत्र में, कौन से राज्य में, कौन से कपड़े पहने जाते हैं, या भी आप जान पाएंगे, तो वह भी उसमें चिपका करके, छू करके जानिए कि कैसा उसका सपर्श होगा, तो वह कपड़ा किस राज्य में और किस समय में पहना जाता होगा, कहा बनता है, ہद करगे की भी दौरा कर सकते हैं, आभी तो lockdown है, लेकिन को समय बाद आप चाहें, तो देख सकते हैं, और ना सही, तो आप website पर जा करके देखिए थोड़ा सा, innernet पर जा करके देखिए, हद करगों के बारे में जानिये, कि हतकरगा के बाद अब क्या पावरलूम आ चुगा है अब बदल गया है ना टेरे लिन के कपड़े जो तुम पहनते हो वो बदल गया है पहले हाथ से बनते थे कपड़े तो कपड़ों के बारे में पूरी एक जर्णी, पूरी एक यात्रा, बाकाइदा आप लिख सकते हो, एक परियोजना कारे में कर सकते हो अपने फिर दूसरे अंश में आप आएं, तो लेखिका सिर्फ कपड़ों तक नहीं सीमित रहती है बच्पन में ये लोग जूते पहनते थे, जूतों के देखरक कैसे करते थे, इसका भी जिकराता है, ये बहुत बढ़िया है क्योंकि तुम लोग भी शायद अपने कपड़ों के देखरक कुद करते होगे, या तुमारी मा करती है, कों झाल करता है? मम्मी क कभी हम अच्छा तो लेकिन अपने उसे करना चाहिए अपने कपड़ों की देखरें, लेखेका ने खास तोर से जोर की दिया है, कि अपने मोजेद होना, अपने जूते पालिश करना, ये हमारा खुद का काम होता था, कोई और में हमारी सहायता इसमें नहीं करता था, तो ये बात जो से काम करते थे, खुद से उसको देखरेक करते थे, और कैसे देखरेक करते थे, इसका भी जिक्राया, और जैसे ही जूते उनके हाथ में आये, लेकिका के, उनको तुरन ध्यान आया, कि ये जूते जब हम लोग पहनते हैं, तो कभी-कभी तो ये काटते हैं, कभी-कभी तो चुर चुर की आवाज होती है। फिर वो कहती है कि पिछली जमाने में जब हम लोग जूते पहन कर चलते थे तो क्या करते थे हाथों में रूई लेकर चले जाते थे। ताकि जब कभी काटे जूते तो हम उसमें लगा लें। आप भी ऐसा करती है? एक्तम से एक-एक करके जब उनको ध्यान आता है कपड़ों का और आज और पुराने में क्या अंतर था वो तुरंत करती चली जाती है। फिर से उनको याद आता है कि हमारे जमाने में मनोरंजन के साधन क्या हुआ करते थे? अब इस जमाने में नहीं है हूँ अभी भी आपको म्यूजिक में भी दिखाई पड़ेंगे कुछ शौकीन लोग अपने घरों में भी रखते हैं आज भी रखते हैं और बहुत ही शौकीन लोग हैं वो लोग ग्रामो फोन रख रहे हैं वो एक तरह से शौपीस की तरह हमारे पास रहता है जादा उसका प्रियोग नहीं होता है कम लोग उसका प्रियोग करते हैं फिल्मों में आपने देखा होगा तो ग्रामो फोन हुआ करता था आज क्या हो गया है उसकी जग़पर? आज कुल फोन होने लग गए, टीवी होने लग गए, रेडियो हो गए, लैपटॉप हो गए, टैब हो गए सब कुछ हो गया, बहुत कुछ हो चुका है तो बहुत से मनोरंजन के साधन आज हो चुके हैं इन मनोरंजन के साधनों के साथ और पहले की मनोरंजन की तुल्ला किया जा साधनों के तो बहुत काम हुआ करता था वो थोड़े से संगीत हम लोग सुन लिया करते थे ग्रामोफोन पर ऐसा लेकिका कहती है तो एकदम से क्या अंतर आया है मनोरंजन की दुनिया में उस पर भी हमारा ध्यान दिलाती चली जाती है। आप चाहो तो इस यात्रा को भी बाकाइदा लिख सकते हैं, यानि मनोरंजन की यात्रा, यानि संगीत की दुनिया की यात्रा। तो आप जानने की कोशिश करो कि पहले कैसा होता था और आज कैसा होता था उसमें तकनीकी परिवर्तन कैसा आया है और उसमें अगर देखा जाये तो लेखन में कैसा गीतों के लेखन में कैसा परिवर्तन आया है संगीत में कैसा परिवर्तन आया है चाहो तो आप लोगों से ऋवे को बात्चित कर सकते हो justement, आप लोग बात भी बात्भी करो और इसको करो इस आपको बहुत से शेतना के जानकारी होगी, केवल हिंदी , केवल भारषा के बारे में नहीं मिलकी भार्षा के जरीए आप संगीत की ओर जा सकते हैं आप बाकाइदा बहुत सी दुनिया के बारे में जान सकते हैं तो ये भी वो आगे करती चली जाती है फिर वो आजाती है खान पान पर खान पान में उन्होंने बहुत सारे जिक्र किये हैं आपको याद होगा, मुह में पानी आ रहा है ना, कुलफी की बात करती है, वो कहती है कि पहले कुलफी हुआ करता था, आज आइस क्रीम हो गया है, लेकिन आपको याद होगा कि आज भी कुलफी चलती है, बहुत फर्क नहीं आया है, कम से कम खान पान में कुछ चीजें, आज हमारे यहां एक परिवर्तन आपको दिखाई पड़ेगा कि पुरानी चीजें भी बाकाइदा शौक से वो लोग उसको खाते हैं और उसको बनाते हैं जैसे कुलफी का जिक्र किया है इन्होंने की कुलफी हुआ करती थी और आज हमारे यहां आईस क्रीम होता है लेकिन शर्व अब भी पीते हो ने अब तो यह लेकिका ने भी वड़न किया है कि फालसे के शर्वत हुआ करते थे बहुत सरे शर्वत तरह तरह के शर्वत हुआ करते थे और उन शर्वत को पीते थे पहले बाकाइदा कोक और पेपसी पहले नहीं हुआ करता था इस तरह की चीजें पहले शिमलामे रहती से उनका पूरा बच्पन उनका पूरा बच्पन moimyt Šimla की पहाडियों का सिक्र करती है, साथ ही आधिंग सी जिक्र करती है, कैसे मुछे उचा-नीचा रास्ता हुआ करता जिनके अब नाम भी हम लोगों के लिए बिल्कुल नए हैं, जैसे उन्होंने कस्मल फल का जिक्र किया है, कस्मल, जानती है आप कस्मल क्या होता है, एक तरह की रस्भरी, रस्भरी के नाम से आप जानते हो न, रस्भरी खाते हो, तो रस्भरी एक तरह का, तो नए ने पॉले भी आ रही है इनके आहां, कि किसी खास शेत्र में, किसी के लिए रस्वरी के लिए क्या शब्द चलता है, ये भी आपको जानने की जरूरत है, अगर दक्षिन भारत की लड़की कोई आपकी फ्रेंट है, मित्र है, तो आप उससे जानने की कोशिश करो, कि इसके लिए उनके यहां क्या शब्द है, क्या ये फल उनके यहां मिलता है, क्या, अगर मिलता है तो क्या नाम है, तो ये सारे नाम अगर इकठे करोगे न, आप बहुसी भाशाएं जान पाओगे, उनका खान पान जान पाओगे, उनका रहन सहन जान पाओगे, तो वह भी कोशिश करना ये बहुत ज़रूरी है इससे तुमारी मितरता भी अच्छी हो जाएगे निश्यतरूफ से है ना तुमारे दोस्त के साथ मितरता भी अच्छी होगी और उनके साथ खानपान के भी शेयर कर पाओगे और साथ ही इनमें एक और शब्दा है काफल काफल आप पता नहीं जानती होगे मेरे खाले दोस्तों नहीं जानते होगे एक तरह का फल होता है लेकिन इसका हम लोग आज क्या कहते हैं सैतूस अच्छा बेबेरी जी बिलकुल जी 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 जिसको हम लोग बेबेरी भी कहते हैं बहुत अच्छा तो इसको जानने की कोशिश करो कि अलग-अलग भाशाओं में जो आपके साथ ही बेठे हैं अलग-अलग भाशाओं के वो साथ ही इन शब्दों को क्या कहते हैं? क्या उनके आपके लाम है इसके लिए? तो एक बर जड़ा सा जरूर जानने की कुछ आपके पास एक पूरा इसके लिए अलग-अलग नाम जो हमारे देश में मशुहूर है, अलग-अलग राजियों में वो भी आप इकठा कर सकोगे, आप बहुत कुछ जान पाओगे, तो इसको जरूर करना सफाथियों। एक और जिक्राया है, chestnut. Chestnut. Chestnut सुना है? इस जमाने में तो नहीं सुना है. देखा नहीं होगा. वालनट सुना होगा? अखरोट सुना होगा? तो अखरोट की तरह का एक फल होता है, chestnut. ये साब पेड उन्होंने शिमला की पहाड़ियों में देखे. रस्ते में घूमते हुए, तोड़ कर खाते हुए, और आज अलग अलग राजियों में किस नाम से हम उसे जानते हैं? ये भी वो कहीं बताती जाते हैं, और ये भी बताती चलती हैं कि कौन से शेतर में कौन से फल होते हैं. ये भी बात है. आपको अखरोट हर जगह तो नहीं दिखाई पड़ेंगे, हर जगह नहीं होंगे, तो वो पहाड़ियों पर होते हैं, तो ये अखरोट हर जगह आपको नहीं दिखाई पड़ेंगे, अखरोट की तरह कि ये फल भी हर जगह नहीं दिखाई पड़ेंगे, तो ये भी हमें प ते रास्तों से आगे जब हम चर्च जाखू की पहाड़ियों पर पहुंचते थे तो जाखू की पहाड़ियों पर चर्च दिखाई परता था उसके सामने ही एक स्केंडल पॉइंट हुआ करता था शिम्ला में तो स्केंडल पॉइंट के ठीक सामने कुछ दुकाने हुआ करती सबसे पहले तो उनको ध्यान आता है कि हम जब उन सठकों पर चलते थे, रस्ते पर चलते थे तो क्या खाती थी? चने जोर गरम अच्छा, चने जोर गरम किसी चीज में खाते हो? ध्यान है आपको? काघस का एक काघस की पुरिया बेना के खाते हैं हाँ, और कागज की पुडिया का शेप कैसा होता है? वो गोल होता है और नीचे से नहां मुड जाता है ये खुद हाथों से बना लेते हैं? हाथ से बना देखागज से बनता है इसके लिए किसी चीज की ज़रूरत नहीं कितना सुन्दर है और वो भी कितनी सहूलियत से, कितनी वैग्यानिक धंग से कि उपर से चोड़ा, नीचे से पतला असानी से उसमें से अब दाने निकाल लो और फिर लेकी का एक बहुत सुन्दर बात करती है वो कहती है कि जब हम वो खाते हुए चलते थे ना तो हमरी चाल बदल जाती थी तुम भी जब मस्ती में अपने साथियों के साहथ खाते वोए दोस्तों धिहान रखना, कि सामानी ढग से चलना बिल्कुल बिना निश्फिक्र होकर, जिसको कहते है निश्चिंत होकर निश्चिंत होकर चलना और ऐसे चलना कि स्कूल जा रहे हो या किसी काम से चा रहे हो दोनों चाल में फर्ख होता है आज से जरा ये भी ध्यान देना शुरू कर देना कि लोग चलते हैं तो कब कौन सी चाल है आप बिना समझे बिना पूछे उनसे जान जाओगे कि वो कहा जा रहे हैं उनकी चाल को देखकर समझ पाओगे कि उनके भाव क्या है, वो क्या सोच रहे है इस वक्त, सब कुछ आप समझ पाओगे, उसका भी जिक्री यहाँ पर लेखिका ने किया है और साथ ही उन्होंने आगे चलती है, बजार देखती है, दुकान के साम में क्या बिक्ता है, तो एक दम से उन्हीं याद आता है कि उस दुकान में रेल का जो उस जमाने में जो ट्वाय ट्रेन चलती है ना, खिलोना गाड़ी एक चलती है वहाँ पर, शिमला में जो कालका से करके शिमला तक जाती है, तो वह बाकाइदा एक छोटी सी ट्रेन होती है, और कई उसकी नहल, टैनल के भी से जाती है, गुफाओं के भी से जाती है, तो वैसा ही एक मॉडल भी पहले बहुत बिक्ता था, क्योंकि उस शुरुआत थी ना, तो शुरुआत के समय मॉडल भी अच्छे से बिकता था, और लोग उसको पसंद करते हैं, जैसे ही ट्रेन का जिक्र करती है, तो वो कहती है कि पहले वही हमें हवाई जहाज की तरह लगा करता था, उसकी गती हमें लगता था इतनी तेज, और आज आप जब उस खिलोने गाड़े हैं चड़ोगे ना करती है, तो उसके बाद हवाई जहाज का जिक्र करती है, कि बहुत इके दुखे चला करते थे, ज्यादा नहीं चलते थे, एक तम उसके बाद लेखी का आजाती है, कि जब बाजार की बात करती है, तो बाजार में उनका ध्यान जाता है, कि बाजार में तो चश्मे की दुक लगाया करता था सूरत बनी लंगूर की पढ़ो जरो बताओ क्या है आख पर लगाया ताकि सूझे दूर की यह नहीं लड़की को मालूम सूरत बनी लंगूर की जैसे भाई बहन आपस में चिड़ाते हैं उसका भी जिकर किया है नोने और खासतों से चश्मिश कह करके तो सब लोग चिड़ाते हैं तो आपको पता होगा लेकिन उन्होंने एक कविता ही बना दी पहले कि समाने में साथियों आपको ध्यान होगा कि जैसे ही हम एक दूसरे को चिड़ाते थे ना तो कविताएं बना देते थे खेल खेल में कविताएं बना देते थे तो यह बहुत आप भी जरह याद करो, आज क्या आप लोग केलते हो तो ऐसा कुछ करते हो, एक दूसरों को चड़ाते हुए, कविताओं की पंक्तियां, तुक बंदियां करते हो, क्या करने के कोशिश करो, क्योंकि आप शब्दों से खेलोगे तो बहुत कुछ सीख पाओगे, आप शब्द किया क्या है, कि ने कर्امरे को है, अब उनको चशमा कैसे पढ़ने लगी, कैसे उन्होंने एक बहुत बड़िया और भी जिक्र किया है, कि डॉक्टर के पास गए और डॉक्टर ने कहा था कि आप धीरे थोड़े दिन लगाऊ चश में उतर जाएंगे लेकिन कभी नहीं उतरा फिर लेकिका ये भी कहती है कि नहोटारने का काहरण ये भी है कि मैं बहुत मध्यम रोषनी में पड़ती थी यानि मध्यम रोषनी में नहीं पढ़ना चाही है तेज रोशनी अच्छी रोशनी में पढ़ो, हमेशा अच्छी रोशनी में पढ़ो, तो आपकी आँख ठीक रहेगी, तो अपनी आँखों को खराब करने का जिम्मेवार वो खुद को ही बताती है, फिर उनका जिकराता है, लास्ट जो अंतिम है, उसमें वो कहती है, कि टोप वो बाद में अच्छी लगने लगती है। आप खुद भी तीन-तीन साल के अंतर में बच्चों आप लोग देखिएगा कि आपकी पसंद बदल रही है। जो पहले पसंद नहीं आती थी वो अच्छी लगने लगी। जो आज अच्छी लग रही हो सकता है कल को फिर खराब लगे। तो इसलिए इसमें ये बाद ध्यान रखने की जरूरत है कि ये कोई स्थाई चीज नहीं होती है। हवेशा हम धीरे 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 अपनी पसंद बनती है। बाद में चल करके एक ऐसी पसंद बन जाती है। बहुत बड़े होते हैं तब जा करके जिसे आप कह सकते है कि ये हमें अच्छा लगता है। लेकिन बड़ापे में रंग अपने कम हलके रंग पसंद आने लगते हैं। लेखी का ने भी जिक्र किया है। तो ये सारी चीजें इसके साथ आप बाकाइदा एक यात्रा कर सकते हो। खान-पान का, रहसेहन का, कपड़ों का, भुगोल का बाकाइदा ये क्यात्रा कर सकते हो, इस पर एक परियोजना जरूर करना, आप नेट के सहारे थोड़ा सा आप इंटरनेट का सहारा लीजिए और अपने साथियों से बात करिए। ना सहें आपको इंटरनेट नहीं मिल रहा है तो कोई बात नहीं। आप अपने साथियों से जिक्र करिए, साथों से चर्चा करिए, माबाप से चर्चा करिए, महले में तरह तरह की लोग रहते हैं, एक महले में एक ही शेतर के लोग नहीं रहते हैं, कई शेतर के लोग रहते हैं, उनसे जानकारी हासिल करिए, और पुरानी किताबों से भी थोड़ी जानकारी हासिल करि बहुत सी पत्रिकाएं भी हमारे सामने अभी आजकल हम लोगों को पढ़ने को मिल जाती हैं, तो उन पत्रिकाओं का, अभी तो गांधी का एक बहुत ही किताब आई है, गांधी के बच्पन पर एक था मोहन, उसको बच्चों पढ़ना बहुत सुन्दर तरीके से, और बच्प पनेक जैसा होता है, और हर कोई बच्पन में खेल करता है, शरारत करता है, लेकिन लेखी का कुछ और भी करती है, उन और उन तरफ हमारा ध्यान जाना चाहिए, वो हर चीज को अब्सर्व करती है, और लोकन करती है, जो रास्तों में उन्हें दिखाई पड़ता है, उसको बाकाइदा उसके नाम से पहचानने की कोशिश करती है जो एक तरह की स्रिजनात मकता है साथियों आप भी ऐसा करना तो ये जरूर करना मैं थोड़े से कुछ भार्षा पर बात कर लो तुम से तुम बता सकोगी इसमें कुछ चीज़ें आई है अब जैसे मारना से मार बनता है काटना से क्या बनेगा पलटना पलट ये सुना होगा डालॉग भी बहुत जारा कविता में है ना पलट तो एक दब से पलटना से पलट फिर सीखना से क्या बनेगा हड़प से हड़प हड़पना से बिल्कुल और इसी तरह से अगर मैं कहूं चार दिन कुछ व्यक्ति एक लीटर ये क्या है इसको क्या कहोगे तुम इस प्रयोगों को क्या कहा जाएगा इस परिमान वाचक संग्या है ना तो अब इनको इसमें विशेशन भी आपको दिखाई पड़ेगा अब जैसे मैं तुम दर्जन केले चाहिए इसमें क्या है बताओ दो दर्जन ये दो दर्जन क्या है वो संधिवाचक है नहीं नहीं ये विशेशन है लेकिन कैसा है कैसा विशेशन है परिमान वाचक विशेशन यानि जो संख्या को बता रहा है परिमान वाचक विशेशन है इसी तरह से संधिया संधिया ध्यान दो, कि शब्दों में जो शब्द प्रयोग किया अब आप मोलो मेरी दिल्चस्मिया मैंने कहीं, कुछ और शब्द भी हो सकता है, इसके दूसरे शब्द बना करके देखो, दूसरे विशेशन लगा करके देखो, मेरी पसंद, पसंद भी तो आपका विशेशन हो गया मेरा पहनावा, मेरा खानपन, मेरी चाल, मेरा हाल चाल, मेरा ढंग, और विए कुछ, मेरा उटना, मेरा बैटना. बहुत बढ़िया, तो इस तरह के कुछ विशेशन के खेल करके देखो, अपने सातियों से अपने भाई बैन के साती खेल करके देखो, और आप पाओगे कि आपके पास बहुत सारे शब्दों की दुनिया खड़ी हो गई है, बहुत सारा शब्द भंडार हो चुका है, और इन शब्दों से बाकाइदा आप जीवन्त अनुछेद लिख सकते हो, जीवन्त अपने बच्पन के बारे में, अपनी यात्रा के बारे में, अपने पिछले समय के बारे में लिख सकते हो, और अपने माँ बाप के बारे में थोड़ी से चर्चा कर सकते हो, अपने माँ पिता से उनको बहुत अच्छा लगेगा, क्योंकि हर किसी को जब कोई अपना बच्पन याद आता है, तो उसे जीने की इच्छा हो जाती है, और ज्यादा, और ज्यादा उत्साह आ जाता है जीवर में, तो साथियों, आज हमने बच्पन पाठ के जरिये, कृष्णा सुपती के बच् और श्युम्ला के साथ-साथ, वहां के पहनावे, उढ़ावे, खान-पान, रहन, सहन, सब कुछ जाना हमने, और लेखिका के आँखों से देखते हुए, केवल वही नहीं जाना, हमें अचानक या भी ध्यान आता रहा साथ-साथ, जब लेखिका वहां के रास्तों का वर्ण कर रही थी, तो एक दिल्ली में रहने वाला बच्चा बाकाइदा दिल्ली की सडकों को देख रहा था, एक नौर्थिस्ट में रहने वाला बच्चा वहां की पहाड़ियों को देख रहा था, दक्षिन भारत में रहने वाला बच्चा वहां की मसालों के पेडों को देख रह तो बाकाइदा हर बच्चा अपने अपना बच्चपन देख रहा था, इनके बच्चपन के बहाने, अपने बच्चपन की यात्रा आप सब लोग कर रहे थे, तनिशा आप भी कर रही थी, तो मज़ा आया आपको इस बच्चपन के बारे में, इस बच्चपन के सारे आप जब लिखनी पड़ेगी, जो कुछ आज अच्छा लगता है, जो कुछ आपको बढ़िया दिखाई पड़ता है, और लोकन करते हैं, आप अब्जर्ब करते हैं, उन सब को रोजाना डाइरी में लिखते चले जाओ, दर्ज करते चले जाओ, और दो चार साल बाद जब अपनी ये आज ही से शुरू हो जाओ, आओ लिखो, साथियों आपने बहुत कुछ सुना, बहुत कुछ जाना बच्चपन के बारे में, अब इसके सहारे आप बहुत से लोगों के बच्चपन के बारे में जान सकते हैं, मैंने अभी आपसे कहा था, कि गांधी जी ने भी अपने के बच्पन में कुछ विशेश होता है, सबके बच्पन में कुछ बहुत सी ऐसी बातें होती है, जिसकी और लोगों का ध्यान नहीं गया है, सिर्फ उसका ही ध्यान गया है, तो आप अपने इस बच्पन की बातों को डाइरी में तो दर्ज करी रहे होगे, तो आज बहुत कुछ हमने जो चर्चा की इन बातों को भी लिखिएगा अपनी नोटबुक में और साथ ही और भी कहानिया भी लिखनी की कोशिश करिएगा हम सोचते हैं कि इस पार्ट पर और भी आपसे चर्चाएं करते रहेंगे आने वाले समय में हो सकता है कि कुछ दूसरे द्रिश्टी कोण से इस पार्ट पर हम फिर से चर्चा करेंगे आपसे लेकिन आज की चर्चा यहीं खत्म होती है साथियो अभी आपने सुना पाठे चर्या पर आधारित ध्वानी शाला निर्माण सहयोग मिनाक्षी कुकरेती और तनु गुप्ता ध्वन्यंकन शानु मुक्सीम और विकास सांगवान निर्माण अजीत होरू तथा प्रस्तुती CIET NCERT नई दिल्ली भारत